मैंने कहा था ये सवाल जितने भी रहेंगे वो बहुत कम आपका टाइम टेकिंग करेंगे बस आपको पढ़ने में जो टाइम लग जाए यह दो बहुत बढ़ा हो गया चलिए साथ कि आजाएए क्या कहता है सवाल कि कहता है एक्स एक्वायर दा प्रॉपटी प्रीवियस येर 1982 और 83 में पांच लाग का एंड पेड एक मिनट मैं इससे थोड़ा और आसान सवाल देख लिया जाएं जिफ्टेट ठीक है सर इसके बाद ये है साथ आठ चलिए ठीक है सीक्वेंस ही चल लेंगे ध्यान दीजे ध्यान दीजे कहता है एक्स है मिस्टर एक्स बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है सर इसने घर खरीदा एक प्रॉपटी खरीदा सर प्रॉपटी खरीदा उन्नीस सो ब्यासी और ट्रासी नाइंटीन अटी टू एटी त्री कितने गगखरीदा सर पांच लाग का एंड पेड एक लाक अठारह हजार एज़र रजिस्टरेशन चार्ज सर रजिस्टरेशन चार्ज पेड कर दिया इसने एक लाक 38000 the market value of property 142001 का कितने का था हमारा 142001 education market market value 20 लाक तो सर यह पुराने वाला क्या कोई काम का है मेरे नहीं है सर पुराने वाला value किसी काम का नहीं है हमारा सीधा value कोन सा आएगा 142001 वाला आगे कहता है question में X died, समस्य यहां एक्स नहीं रहा जो एक्स है वो डाइड हो गया एक्स के देथ हो गई देथ देथ कब हुआ एक्स का पंदरा नो दो हजार अठारा और दा प्रॉपर्टी वस ट्रांसफर हिस सन और ये घर ये घर इसके बेटे को मिल गया किसको मिला वाई को जो उसका बेटा वाई था थुरू इनहेरेंट्स इनहेरेंट्स का मतलब विरासत में मिल गया दा मार्केट वैल्यू अफ्रॉपर्टी और पंदरा चार दो हजार अठारा और इस दिन का भी मार्केट वैल्यू हम बता रहे हैं आपको कितने रुपे सर 40 लाक इसके बेटे को जिस दिन प्रॉपर्टी मिला उस दिन प्रॉपर्टी की वैल्यू कितनी थी 40 लाक वाई सोल्ड इस प्रॉपर्टी और वाई ने अपने पापा की प्रॉपर्टी को बेच दिया कितने का बेच दिया 65 लाक का 31 पांच 2 हजार किस एकतिस पांच दो हजार सर कितने का बेच दिया 65 लाख रुपए का बेच दिया इसने कहता है कम्प्यूट कैपिटल गें फॉर दा असेस्मेंट ये असेस्मेंट ये बाईस ते इस जो कि हम कर रहे हैं अभी हाल फिलाल में सवाल फुल वेल्यू ओफ कंसिडरेशन सर कितने का बेचा लेस एक्सपेंस सर कोई एक्सपेंस सवाल में डिसकस नहीं किया गया तो नहीं होगा यह आजाएगा नेट सेल कंसीडरेशन सर क्या आएगा नेट सेल कंसिडरेशन पैंसट लाग माइनस कर देते हैं कॉस्ट आफ एक्कुजेशन सवाल यह आता है इसके पापा ने खरीदा था पांच लाग का फिर एक तारिक का वेल्यू यह था इसका बेटे को जिस दिन मिला वेल्यू चालिस लाग था अब तीनों में से पहले तो यह दोनों क्लियर करते हैं यह दोनों में से तो आएगा पका यह यानि सर यह वाला पाट तो किसी काम का नहीं इसको तो पहले दिमाग से निकालो अब कंफ्यूजन है कि बेटे ने बेचा है तो बेटे का खरीदा हुआ क्या प्राइज माने 40 लाग प्राइज माने क्योंकि जिस दिन उसको मिला वो क्या था 40 लाग या 20 लाग माने जो कि 1-4 का वेल्यू था सवाल यहाँ पे यह आता है कंफ्यूजन वाला तो क्या कहा रूल देखो हमारे कहने से कुछ नहीं होगा रूल क्या कहता है रूल कहता है भाईया प्रीवियस ओनर का ही कॉस्ट ओफ एकुजेशन लेना पड़ेगा सर प्रीवियस ओनर का मतलब भाईया ये नया ओनर है और प्रीवियस ओनर इसके पिताजी है तो cost of acquisition हमेशा previous honor का लेना पड़ेगा अगर इसके पापा gift भी देते ना तो कौन सा लेते previous honor सर यानि सवाल में सबसे main point यहां पे लेगे हम 20 लाख रुपे divided by 100 रहेगा 100 क्यूं क्यूंकि हम 20 लाख रुपे ले रहे हैं इस date का और सर इस date की indexation की अगर हम बात करें तो इस date का indexation हमारा कितना तर 100 और हम अगर 21-22 की बात कर लें तो क्या है 317 तो सर 21-22 में आ जाएगा 317 तो एक सवाल और समझा पिछले वाले सवाल में हमने क्या सीखा कि अगर हमें पुरानी value given हो तो दोजार एक की value ले लेंगे इस वाले सवाल में क्या सीखा हमने अगर आपका कोई भी property किसी के नाम पे free में inheritance में gift में transfer हुआ हो कभी भी तो हम उस date पे क्या value doesn't matter जो पुराने मालिक ने करीदा था वो value से हम सारा का सारा consider करेंगे sir तो आ जाएए यहां पर यहां पर देखा जाए तो 20 लाक इंटू में 317 divided by 100 सर 63 लाक 40 अजार अब आ गया यह LTCG किसी बच्चे को कोई इसमें doubt किसी बच्चे को कोई doubt father अगर son को देता है तो वो भी transfer थोड़ी होता है बिल्कुल सही बात है वो transfer नहीं होता क्योंकि transfer regard not जिस दिन विकाही नहीं माना जाएगा तो फिर माना जाएगा जिस दिन खरीदा है उसकी value मानेंगे पहले बताईए इस सवाल में कोई doubt एक बच्चा कह रहा है सर 2021 में से 2078 तक यह 43 साल होते है तो long term है हाँ जी इतना ज्यादा थोड़ी जाना है हमें तो वैसे ही पता चल रहा है सर यह long term है बिल्कुल आपके 10 year के अंदर सारी given है और यह pdf तो देखो मैं upload करता ही हूँ कि आप आप उसको note करका हो क्योंकि मैं note करने के लिए time देता नहीं और जो बच्चे offline भी हैं उनको भी टेली ग्राम पे daily basis पे pdf अपडेट किया जा रहा है last class का भी आ गया होगा pdf जिससे के आप note कर पाओ उस pdf को save करके नहीं रखना नहीं तो बहुत जादा dangerous होगा आपके लिए सर वीडियो disabled सर वीडियो disabled है तो आप देख कैसे रहें पर बताइए बच्चे कह रहें सर registration charge की value add नहीं होगा अब देखें registration charge की value इसलिए एड नहीं होगा क्योंकि इस दिन जो value निकाला गया होगा ना वो सारा पीछे का जोड़ के निकाला गया होगा तो registration चार इर्रेलिमेंट रहेगा चलिए एक और सवाल देखा जाए और यहाँ पर ओल्ड रिज्म नियू रिज्म का कोई रोल नहीं रहता तो इसमें कोई मतलब भी नहीं है सर फिलाल के लिए तो format बना लेते हैं पहले हम इसी तरीके से छोटे छोटे सवाल देख लेंगे और उसके बाद फिर बड़े सवाल पर आएंगे बहुत छोटा सा चप्टर है सर यह लेकिन concept पता होना ज़रूरी है देखिए सवाल में क्या कहता है एसेट्स एक्वाइड बाई एसेसी फ्रॉम दा प्रीवियस ओनर सर एक एसेट्स एक्वाइड किया गया था एक चार दो हजार एक में कहता है एक सेक्वाइड अलेंड एक्वाइड लेंड किया था नाइनटी नाइनटी सेवन में और नाइनटी एट में साथ हजार रुपए का और गिफ्टिड टू मेजर सन अब यहां गिफ्ट दे दिया गया अपने बेटे को गिफ्ट दे दिया कब दे दिया गया एक छे दो हजार सवाल तो आप समझी गए होंगे और जिस दिन गिफ्ट दिया गया उस दिन इसका वेल्यू था ग्यारा लाक पचास अजा दा फियर मार्केट वेल्यू आफ एक चार को बारा लाक रुपए और सर बोलता है सवाल में एक चार को हमार जो फियर मार्केट वेल्यू है वो है बारा लाक वाई ने सोल्ड कर दिया इस गिफ्ट को 21-22 के अंदर 40 ल पहले फुल वैल्य ओफ कंसिडरेशन ले लेते हैं हुआ फुल वैल्य ओफ कंसिडरेशन सर कितने का बेचा में चालिस लाग का तो बचा हमारा कितने का 39 लेक का, इसके बाद क्या कहता है, compute the capital gain for assessment year 22 days, assume the expense on transfer 1 लाक रुपए है, what would be the capital gain if land was gifted by X to his son on 15-5-2007, अगर इसके बेटे को इस दिन gift दिया जाता, तो क्या आता, simple सी बात है, सबसे पहले तो minus करने, COA, COA में FMB लेंगे, FMB कितना है, 12 लाक into में, आप divided में तो 100 रहेगा, क्योंकि कौन सब honor लेगा है, इस date पे इसके बेटे को मिला, तो क्या ये date consider किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, previous honor का concept क्या आएगा यहाँ पे, और into में हमारा 317, 38 लाक, sir 38 लाक 4,000, minus करके आगे हमारा LTC 90, sir बोलता है कि अगर इसके बेटे को 15-5-2007 में देता है, तो क्या फरक पढ़ रहा है, बेटे को तुम कभी भी देता, बेटे की वाले को जिस दिन मिला है, उस दिन के value का तो कोई importance है ही नहीं, तो बेटे को उस दिन भी देता, तो क्या आपकी answer पर फरक पढ़ता, जवाबे sir नहीं नहीं, कोई answer पर फरक हमारा नहीं पढ़ता, सर, स्क्रीन पर message शो हो रहा है, कौन सा message आ रहा है, मेरे समझ में नहीं आ रहा है, वीडियो चल नहीं रही है, बाकी बच्चे जितने भी है, लाइब में बताईए, वीडियो क्लियर आ रही है, नहीं आ रही, ताकि पता चल पाए, कि अगर सभी को दिक्कत आ रही है, तो genuine problem है, अगर कुछ को दिक्कत आ रही है, तो हो सकता है, internet वहाँ पर setting का option होता है, वो कुछ बच्चे कह रहे हैं, disabled, तो जिन बच्चे कहा रहे हैं, disabled, आप एक काम करिए, दूसरा कोई भी mobile हो, तो एक बार वीडियो बना लिए, ताकि मैं आपके problem को sort out करवा पाहूं, देखके कि क्या actual problem है, मुझे समझ नहीं आ रहा, काफी बच्चे बोल रहे हैं, सर बिलकु कि recorded तो आपको मिलता ही मिलता है, जिसके पास ये problem आ रहा है, वो फटा फट से एक छोटे से किसी other mobile से screenshot तो लिया नहीं जाएगा, किसी other mobile से छोटे वीडियो बनाके, आप मुझे भेज दीजिएगा, 913636 बॉला जो number भेजा हुआ है, उस पे, मैं एक बार refresh कर लेता हूं, चलो, मैंने कर लिया सर, refresh, हाँ आप यहाँ पर बच्चे बढ़ गए, refresh करने के बाद, बच्चे कहने सर, 12 लाक रुपए क्यों किया, क्योंकि FMB इस date पे जो market value होगा, उसी को तो लिया जाएगा, आपने property इस date पे खरीदा है, इस date पे indexation तो है यह नहीं, तो कौन से date का value ल होएंगे, जिस दिन का indexation available है, और सवाल में यही दे रखा है, चलिए, देखे, मैं दुबारा समझा देता हूँ, कुछ बच्चे कह रहे हैं, सवाल में यह था, कि Mr. X का, X ने यह property खरीदा था, 1997-98 में, 97-98 में कितने का, 6 लाक का, उसके बाद उसने अपने बेटे को 16-2000 में, मरा नहीं है यहाँ पर, अपने बेटे को gift दे दिया है, 11,50,000 रुपए, उस दिन value था, जिस दिन बेटे को क्या दिया था, उस दिन की value है, तो सर इस दिन खरीदा था, बेटे को इस दिन gift दिया था, और बेटे ने क्या करा, चल होगा और लॉंग ट्रम ही होगा क्योंकि लंबे समय का है तो सबसे पहले सर लॉंग ट्रम की बात करें तो यह रहा उसके हिसाब से हमने यहां पर निकाल लिया है बड़ी सीधी सी बात है यहां पर कि दोहजार कि वह देगा हमेशा हमेशा देगा नहीं देगा तो आप अजम्शन ले सकते हो के सर हमारे मार्किट वैल्यू इसी को कंसीडर करके कर रहे हैं झाल झाल झाल